प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से समय समय पर देश की विबन हिस्सों में मिल सकते हैं अन्य दिनों में शर्माजी अधिकतार दिली में रहते हैं जैमा इंद्राक्ष्री इंद्राक्ष्री धाम में दर्शों को आप सभी का महारदिक स्वागत करते हैं आज की दिन जिन जात्कों का जलम दिवस है, मेरी जनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत-बहुत सुब काम नाएं। आज हम बात करेंगे कि मंत्र साधना विफल क्यों होती है, मंत्र साधना आपकी सफल क्यों नहीं होती है। मंत्र किस जाती का है? हाँ, मंत्रों में भी ये सारे चीज़े होती है, जाती वो मैं समझें आप जो हम लोगों में होती है। मंत्र आपके अनुसार है या नहीं, ये बात भी प्रकट होती है। मंत्र जब आप किसी भी मंत्र को जबते हैं, उस मंत्र में उस मंत्र के देव के परती, आपकी श्रद्धा कितनी है। ये सारी चीज़ें बहुत आवश्रक हैं, अब आप ये मत्र समझें कि मंत्र के लिए हमें ऐसा माला लें, ऐसा आसन लें, आपके विस्वास पर सारी चीज़ें नगन्या हो जाती हैं, इनसान जब किसी मंत्र को जबता है, साधक जिस वक्त अपने लक्षे की तरफ आगे ब हमें बढ़ता है, तो आसन कैसा हो, माला कैसी हो, फूल कैसे चणाएं, अगर बत्ती क्या जलाएं, धूबत्ती क्या जलाएं, सब चीज़ें पीछे छूड जाती हैं, आप आपका देव, आप आपका लक्ष है, गोड़ा सड़क पर दोड़ रहा होता है, आपने देखा कि गोड़े के यहां साइड में लेदर के या किसी चीज की चीजे लगी होती है, गोड़े को इधर उदर ना दिखे, बास लक्षे की तरह पागे बढ़े, साधक को भी इधर उदर नहीं देखना, बस लक्षे की तरह पागे बढ़ना, किसी भी मंत्र को सिध करते समय, आपके अंदर धैरिया होना चाहिए किसी भी मंत्र की सिधी करते समय आपके मन में उस मंत्र के प्रति उस देव के प्रति विश्वास होना चाहिए मंत्र जपते समय उत्थला मन है ना विस्वास है ना धहरिया है उतावलापन है सिद्धी नहीं हो सकती आज मैं अपने सभी सादकों से दर्शकों से एक बहुत बढ़ी कीम्ती बात कहने जा रहा हूँ आप बजार से कुछ किताबे ले आते हैं उन किताबों में क्या लिखा होता है रंभा सादना अपसरा सादना परी सादना और कितने दिन में 21 दिन में अरे भाई किस दिन में क्या 21 साल में भी पती पतनी के जगड़े दूर नहीं होते किसी ने किसी बात पर कुछ नकुछ लगा रहता हर परिवार में और आप समझते हैं 21 दिन में आप से रंभा सिद्ध हो जाए आप समझते हैं 21 दिन में अफसरा आपके आंगन में आके नाचने लगे ऐसा नहीं होता कई बार कई बच्चों ने मैं कर्मेंट्स किया अफसरा साधना पर परकास डालें रंभा साधना पर परकास डालें करण पिसाचनी पर परकास डालें देखो बच्चों आप बहुत दयालू हो बहुत भावुग हो ये साधनाएं ऐसे नहीं होती एक जीवन था कि किस प्रकार से जो साधना की जाती थी साधक कैसे गुम हो जाते थे कैसे कैसे वो तब तितिख्षा करके जब देवताव उनसे प्रकट होते थे चीक है कलिकाल है कल्यूग है साधना फलिवूद भी होती है लेकिन हमारे अंदर के कू संसकार हमारी साधना को फलित नहीं होने देते इसलिए ध्यान रखें ये 21 दिन की सिद्धियों के चमतकार में ना पढ़ें ऐसे नहीं होता आप किसी मित्र से मित्रता करते हैं उसमें भी वर्षो लग जाते हैं उस मित्र के प्रेम को पाने के लिए आप समाज से प्रेम करते हैं वर्षो लग जाते हैं समाज के अंदर अपना जगह बनाने के लिए ऐसे प्रतिष्ठा नहीं मिलती एक बच्चा ऐसे एपल सीखते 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 डिग्री कॉलेज तक जब जाता है न तो वो एक दिन का सफर नामा नहीं होता उसमें भी बीसो वर्स लग जाते हैं लगते हैं न तीन-चार साल तो आजगल केजी पेजी में निकल जाते हैं बारा साल बारवी तक निकल जाते हैं बीसो वर्स तक जाकर के डिग्री हाथ आती है और हम क्या सोचते हैं बस बीस और एक इस एक इस दिन में बस अफसरा आ जाए सोने की गिन्या हमारे तक्या के नीचे रखते ऐसा जो भी आपको कोई कहता है I can't believe मेरा जीवन काल विविन प्रकार की सादनाओं में बीता है मैं विविन प्रकार की सादनाओं से मैंने अपने आपको गुजारा है मैंने विविन प्रकार के सादूं का संग किया है पढ़ाही के साथ साथ एजुकेशन लेता रहा और इस प्रकार की एजुकेशन भी बच्पन से रही है और आज भी सीख रहा हूँ आज भी कुछ नहीं जानता हूँ इसलिए मेरे साधग जो मंत्र आपको गुरु ने दिया गुरु मंत्र पे भी एक दो दिन में हम आपको टॉपिक देते हैं बताते हैं जो मंत्र आप जिस मंत्र को पढ़ रहे हैं या पढ़ रही हैं बस उस मंत्र में विश्वास डाल दीजिए उस मंत्र में जान भूग दीजिए आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा आप भागवान शिव की भक्त हैं आप भागवान शिव को पूझते हैं आप राम के भक्त हैं आप हनमान के भक्त हैं God is one आपको हनमान जी क्या नहीं दे सकते रमभा अपसरा बड़ी या हनमान जी बड़े बताइए करण पिसाचनी बड़ी या भगवान शिव का अशिरवाद बड़ा 84 प्रकार की यक्षनिया होती है 48 प्रकार की यक्षनिया है वो सोम मेता परदान करती है सोम में साधनाओं से सीध होती है और कुछ यक्षनियों के लिए हमें तिक्षन साधना करनी पड़ती है समसान वासनी यक्षनिया होती है समसान में साधना करनी पड़ती है शब साधना करने परती है नाना भादी की हमें साधना करने परती है इसलिए जो मंत्र आपको किसी ने भी दिया है या जिस मंत्र के परती है आपकी शृद्धा आस्था है उस मंत्र में ही विस्वास डालना आ जाए तो कमाल हो जाए आप किसी भी देवी देवता नरसिंग भगवान को ले लें किसी भी देवी देवता का आप मंत्र सिद्ध कर ले सारी सिद्धियां आपको उनी मंत्रों से परदान हो जाएंगी सीता जी ने आश्ट सिद्धी नवनिधी के दाता हाहा क्या बात सीता जी ने हनवान जी को बुर्दान दिया कि आश्ट सिद्धी तुम्हें प्राप्त हूँ किनके भक्ते है हनवान जी राम जी के आश्ट सिद्धी नवनिधी के दाता आप भी हो सकते हैं आश्ट सिद्धी नवनिधी के दाता लेकिन विस्वास नहीं है हमने कहा राम जी को पूझो गुरु जी ने कहा कि बिटे ये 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 दिक्षा मंत्र है इसे पूझ अब बेटा विस्वास नहीं करता अरे गुरु जी से मंत्र लिया अरे विस्वास नहीं है अरे बहुत सारे मंत्र ये वो किसी हम जैसे बेखूप से ने कह दिया आपको अर स्याम जी को मत पड़ो, बैस हमारी बात मानने किसी ने कह दिया, अरे शाम जी, तुम्हे क्या देंगे, हंने तुम मुलई बजाने से फुरस्षत नहीं हैं, तुम हनवान जी को भजो, अई हनवान जी में जीवन जीते रहते हैं उन्त था फूख निकल जाती है गुबार्वा फट जाता और जिंदो की कान तो जाता है कोई साथना नहीं कर पाए कोई मंत्र सिद्ध नहीं कर पाए शिद्धि के प्रति विराग्य रहा मन रहा लेकिं शिद्धote घर नहीं पाए इसलिए मेरे दर्श को एक तो भटक ना बंद करिए भटक ना छोड़ दीजिए भिलनी नहीं भटकी उसे विश्वास था कि राम जी आवेंगे क्या था राम जी आवेंगे बड़े बड़े आश्रम थे बड़े बड़े रिशी मुनी वहा रहते थे भिलनी की क्या उकाद थी क्या विसात थी वह आश्रम जब पता लगा कि राम जी को चोदा बरश का बनवास हुआ अब राम जी यहां भी आ सकते हैं वहां भी आ सकते हैं बड़े बड़े आश्रम में में पहले वो जाएंगे तब तब भिलनी के पास आएंगे ऐसा भिलनी सोच सकती थी लेकिन नई उसे विश्वास था और वास्विक्ता यही है कि रामजी जब स्रोबर से इसमांग करें कि जो मन्तड़़ उठा कि मुझे भिलनी मुझे मिलना है मुझे मिलना है काकी से मिलना है तो साथ वो कहीं नहीं गए बड़े-बड़े लोगों ने उन्हें इन्वाइट किया बड़े-बड़े आश्रमों ने अरे प्रभू आप चिंता न करें आप बहुत जगह है मेरे आश्रम में आप महा आई ये महा रही ने वो एपनी जिन्दगी अपने हिसाब से जिए मर्यादा पुरुसत्यमराम थे मर्यादा को जिया उनों ने मर्यादा दिखाई उनों ने है न और कहाँ देखो कैसे बेर खाये उनों ने तो विस्वास ऐसा होना चाहिए कि प्रभु आएंगे भोग लगाएंगे और हमारे बेरवी चखेंगे बस हमें मंत्र साधना को सुन्दर से करना है और जिस भगवान के पुरती हम मंत्र को जप रहे हैं विश्वास के साथ जपना विश्वास और धहर्य दोनों चीज़ चाहिए कई बार धहर्य तूट जाता पूरा जिवन बेच जाता है पूरा जिवन मीरा जी को देखिए मेरा बाई को देखिए कैसा ठूट विश्वास क्या बात है लीन हो गई भगवान स्रीकर्शन में कैसा विश्वास सुदामा का विश्वाज देखिए भगवान के पृति तंदुल काख में जगाबा के दवा के चले गए अब प्रेम देखिए भगवान का दोस्ती के पृति देखिए क्या राजा दोड़कर के राजा भी है वो भगवान करसन योगिराज भी है राजा भी है और इश्वर भी है तो हमारा जिस दिन ये विश्वास जाग गया अपने देव के पृति आपकी सिद्धी आपको मिलके रहेगी आप मानिए हमारी बात इसलिए मंत्र आपके उपर है देव आपके उपर है किसी भी देव को चुन ले किसी भी देवी को चुन ले किसी भी मंत्र को चुन ले बस वो मंत्र शुद्ध लिखा हो सुद्ध उसका तरीका पता हो उसके बाद फिर कमाल दिखाईए विश्वास परदा के लिए हम आपको विश्वास दिलाते हैं आपको सिद्धी होगी आप को चमंतकार मिलेंगे, आपको भ्गवान आपके बस में होंगे, भगवान सदय भक्त के बस में होता, जीधर भक्त खीच लिता जाना पड़ता, फूल में खुश्बू हो तो भवरे को मडराना पड़ता है अब फूली प्लास्टिक का बना हो डूब्लिकेट बना हो तो क्या भवरा क्या तितली क्या गुंजन तो ऐसे ही अपने मंत्र के पूरा विश्वास और इन चकरों में मत पड़ा करें इस्ट किसे बनाए किसको इस् मिलेगा ठीक है आज का बात बस इतनी ही हम सोसते हैं आगे बहुत लंबा चैप्टर हो जाते हैं और हम जो सेमिनार बड़े-बड़े अब आपके संग मिलकर की करने वाले हैं उसमें आईए पधारिये बहुत सारी बातें आपको पता लगेंगी और हमारे एपिसोड कौन सा एपिसोड सुनिए देखिए आपको बहुत समझ में आएगा बहुत अच्छा लगेगा आपको बॉरा मत्मानी है कई बार हम कटू हो जाते हैं आपकी भलाई के लिए एक शिक को कडवा होना पड़ता एक पिता को पुत्र के लिए कडवा होना पड़ता तो आप यह हमारी क परदास करना सीख जाए तो बहुत कुछ सीख जाएंगे घर बैठे-बैठे-ची सीख जाएंगे जिस कोने में बैठें कही जिस चप्षी हैं जिस जिस जगारण घड़ें इनुग कई भटकना न भुटखना नहीं जL Divine बीजनकुरित होने लगे हैंगे आपकी साध्ना में बहुत कुछ देने लगेगी आईए दर्शो को श्रम हो चला है आज की ध्यान साधना में भक्ती की बात की है तो भक्त हनमान जी की बात करनी भूलीने चाहिए आईए जुने परभू हनमान जी से निधानं वानराणाम अधीसं रगुपति प्रियवक्तं वात जातं नमामी मनोजवं मारुत तुल्यवेगं जितेंद्रियं वोद्धिमतां वरिष्टं वातात्म जंबा नर्यूत्यमुक्यं स्रीराम दूतं सर्णं प्रवद्धे रामाया राम भद्राया राम चंद्राया वेदसे स्री रगुनाथना धाया सीताया पताये नमाहा शिरी हनुमंताये नमाहा कबच बना लें ध्यान करें परभू हनुमान जी के करपा सभी को प्राप्तो अम बोलते हुए नेत्र खोलने समन्य हो जाएं देखो दर्शो को आपके अंदर बहुत बड़ा जवाला मुखी है आप एक बहुत बड़ा नगीना हो बस तराशने की अवश्यक्ता आप हीरा हो हीरा आपकी वैल्यू हम समझ रहे हैं आप नहीं समझ रहे हैं अपनी वैल्यू आप हीरा हैं बस अपनी कदर करिए यह संसार आपकी कदर करेगा अच्छे से मंत्र साथना पर विश्वास रखना ये विकार की वहियाता न बातों पर ध्यान मत देना अब हम भगवान को परलोबन ना दें लालश ना दें कि भगवान जी मिठाई का डिब्बत अभी आएगा जब मेरा डब्बू पास हो जाएगा हे वैशनमाद तेरे घर जबाऊंगी जब स्कूटी आजाएगी कार आजाएगी तब ही जगराता कराऊंगी जब बेटी ब्यालूंगी ऐसे परलोबन मत दिया करें भगवान को ये ओच्छी भक्ती बंद कर दीजिए भगवान कोई अफसर नहीं है किसाब मेरी ये फाइल पास कर दो तो मैं आपको रिश्वत खिला दूँगा है ना दो डोनेशन दे दूँगा तो ये भगवान के साथ ये इस टाइप की सब्द नहीं होने चाहिए चलिए आपका बहुत समय लिया इनी शब्दों के साथ पुनिमानी को ब्राम देते जैमा इंद्राक्षी क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ बाते ये हमें बहुत पसंद आई और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुडा जब से जुडा रहा जो भी समझ से आई मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सौल बहुत चले गए और आज तक मैं उनके आशिरवास से मैं बहुत सुखी हूँ और मैं यह कहूँगा सभी लोग से आगरा करूँगा कि ये पहले इनके बात करें समझें देखिए कैसे उनने अपना रूप दिखाया है और मैं इनसे बहुत परवाईत हूँ और मुझे बहुत ही फायदा हुआ है किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक्तिकत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुभा दस वजे से शाम छे बजे तर हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना न भूलें